This is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss chapter number four. ये चैप्टर नंबर फोर है बेटा हमारा और इसके बारे में डिस्कस है वो करेंगे और ये पार्ट नंबर वन है। ये पार्ट नंबर क्या है बेटा हमारा वन है। इसमें हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं कौन सा चैप्टर है, सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। और इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे साउथ एशिया और जो उसके टेम्परेरी जो वर्ल्ड है उसके बारे में डिस्कस है वो किया जाएगा, ठीक है ना। साउथ एशिया और उसके समकालीन विश्व, और जो समकालीन जो विश्व है ये हमारी ये बुक है, ठीक है ना बेटा। इनके बारे में हम डिस्कस है वो करते रहते हैं हर चैप्टर में कि साउथ एशिया के अंदर क्या चला हुआ है। और ख़ासकर मैं बात करूं तो पूरे पूरे विश्व के अंदर है वो क्या चला हुआ है, इन दोनों का हम एक साथ हैं वो डिस्कस है वो कर रहे हैं बेटा। तो आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर फोर का पार्ट वन डिस्कस है वो करेंगे। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला ही जो टॉपिक आता है वो आता है हमारा साउथ एशिया। साउथ एशिया के जो प्रमुख देश हैं वो कौन कौन से हैं, पहले उन्हीं के बारे में डिस्कस है वो करते हैं। तो पहले सबसे पहले जो नाम आता है वो आता है भारत का, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और भूटान। ये सारे के सारे क्या हैं, ये साउथ एशिया के प्रमुख देशों में शामिल हैं बेटा। तो ये मैंने आपको बता दिया। पिछली क्लास के अंतर्गत हमने जो सार्क है उसके बारे में पढ़ा था और सार्क देशों की कितनी क्या थे। पहले जब सार्क बना 1985 के अंतर्गत तो पहले सात सदस्य थे और बाद में 2007 में एक और ऐड हो गया। तो अब इसके अंदर कितने सदस्य हैं, आठ सदस्य हैं बेटा। जो साउथ एशिया के अंतर्गत आते हैं वो, और एक ऐड कर देंगे हम अफगानिस्तान को। तो ये सारे के सारे क्या हैं बेटा, हमारे सार्क के सदस्य भी हैं। हम ये कह सकते हैं कि साउथ एशिया में जितने पढ़ने वाले जो देश हैं वो सारे के सारे सार्क जो संगठन है उसके सदस्य हैं बेटा। तो ये देश हैं वो आपको याद रखने होंगे। दक्षिण एशिया में शामिल देशों की समस्याएं क्या क्या हैं, अब इन देशों की समस्याएं की बात करेंगे। संघर्ष वाला क्षेत्र है ये, मतलब यहाँ पे लगातार जो संघर्ष है वो होता है, लगातार किसी न किसी बात को लेकर जो विवाद है वो होते रहते हैं। आंतरिक जो मामले हैं वो हमेशा यहाँ पर रहते हैं बेटा। सीमा विवाद है वो होता रहता है, जैसे भारत पाकिस्तान, भारत और चीन का, ये सारे जो विवाद हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। जल, नदी जल विवाद भारत और पाकिस्तान के बीच में है। विद्रोही संघर्ष की लगातार क्या हो रहे हैं, पाकिस्तान की ओर से लगातार जो विद्रोह है वो किए जा रहे हैं।
और फिर यहाँ पे जातीय संघर्ष भी आपको देखने को मिलता है बेटा। जातीय संघर्ष क्या है ये मैं आपको बता दूँ कि एक जाति को लेकर जो विवाद है वो होते रहते हैं, जैसे पाकिस्तान के अंदर शिया और सुन्नी, और ख़ासकर मैं बात करूँ म्यांमार के अंतर्गत, तो मतलब बांग्लादेश के अंतर्गत आपने देखा होगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी बेटा। संवेदनशील इलाका, संवेदनशील इलाका है ये। और आगे यदि मैं बात करता हूँ दक्षिण देश, दक्षिण एशिया के देशों में राजनीतिक प्रणाली कैसी है, कि यहाँ की जो राजनीतिक जो प्रणाली है, हमने बात की कौन-कौन से देश शामिल हैं, और फिर बात करते हैं कि यहाँ पे समस्याएँ कौन-कौन सी हैं। और अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं यहाँ की राजनीतिक जो प्रणाली है वो कैसी है बेटा। राजनीतिक प्रणाली के बारे में यदि मैं बात करूँ तो बांग्लादेश और श्रीलंका, सॉरी बांग्लादेश और पाकिस्तान के अंतर्गत लोकतंत्र तथा सैनिक शासन है, ठीक है ना। सैनिक दोनों तरह का जो शासन है वो देखने को मिलता है, पर जो पावरफुल है वो है सैनिक शासन। सैनिक शासन है उसकी मनमानी है वो चलती है बेटा। भारत और श्रीलंका लोकतंत्र, भारत और श्रीलंका के अंदर क्या है आपको क्या देखने को मिलता है, लोकतंत्र है वो देखने को मिलता है। जबकि नेपाल और भूटान के अंतर्गत भी क्या है, राजा का शासन है। किसका शासन है बेटा, राजा का जो शासन है वो है बेटा। नेपाल और भूटान, अब नेपाल और भूटान के बारे में डिस्कस करेंगे तो यहाँ पे क्या है, राजतंत्र है। राजा का जो तंत्र होता है उसे राजतंत्र है वो कहा जाता है। यहाँ पे क्या है बेटा, राजतंत्र है वो आपको देखने को मिलता है। दक्षिण एशिया में, दक्षिण, दक्षिण एशिया के जो देशों में एक सर्वे कराया गया और जिसमें लोकतंत्र सबकी पहली पसंद थी। मतलब एक सर्वे के दौरान पाया गया कि जो लोकतंत्र है वो सभी लोगों की पहली पसंद है। लोग ज़्यादातर जो प्रीफर करते हैं वो किसको करते हैं, लोकतंत्र को ही प्रीफर है वो करते हैं। पाकिस्तान में सैनिक शासन और लोकतंत्र, पाकिस्तान में क्या है, सैनिक शासन है और लोकतंत्र भी है। अभी इसके बारे में डिस्कस है वो करेंगे बेटा, कैसे है कैसे नहीं। यहाँ पे देखिए, पाकिस्तान में संविधान बनाने के बाद शासन जनरल अयूब खान ने चलाया। कि यहाँ पे जब संविधान बना तो उसके बाद जो शासन चलाया वो अयूब खान नाम का जो शासक था, जनरल था, उसके द्वारा है वो चलाया गया। लेकिन जनता का गुस्सा भड़कने पर उसे पद छोड़ना पड़ा और वहाँ पे क्या हुआ, इसके खिलाफ विद्रोह हो गया और इसने अचानक से पद है वो छोड़ना पड़ा बेटा। इसके बाद जनरल याह्या खान ने बागडोर संभाली। याह्या खान है वो अब शासक बने और उसने यहाँ की जो बागडोर है वो संभाली, क्योंकि जनता है वो उसके जो राजा थे अयूब खान उसके खिलाफ हो गए थे, ठीक है ना। वो किसके, वो इसके खिलाफ है वो हो गए थे, इसके कारण इसलिए इसने क्या करना पड़ा, अपना पद छोड़कर याह्या खान को बागडोर है वो संभालनी पड़ी बेटा।
इन्हीं इन्हीं के समय बांग्लादेश संकट की घटना सामने आई। इन्हीं के समय जो बांग्लादेश की जो घटना है वो सामने आई कि यहाँ बंगाल के अंतर्गत जो लोग जो रह रहे थे वो परेशान थे, ठीक है ना, वो क्या थे, वो परेशान थे और तो इसलिए उन्होंने एक नए राष्ट्र की जो मांग है वो करने का प्रस्ताव है वो उभारा बेटा। ये तो आपको समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश एक लोकतांत्रिक देश बना, एक सॉरी लोकतांत्रिक बोल रहा हूँ बेटा, सॉरी उसके लिए। उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश है वो बना, एक स्वतंत्र देश बनकर सामने है वो आया। इसके बाद पाकिस्तान की बागडोर जुल्फिकार अली भुट्टो ने संभाली। 1971 से लेकर 1977 तक इसने पाकिस्तान की जो बागडोर है वो संभाली और 1977 में जिया उल हक ने इसकी जो सरकार है वो गिरा दी। जो अली भुट्टो थे, जुल्फिकार अली जो भुट्टो थे, उसकी जो सरकार है वो जिया अल हक ने 1977 में गिरा दी और उन्नीस सौ बयासी तक जिया अल हक की सरकार को लोकतंत्र समर्थन और आंदोलन का सामना करना पड़ा। यहाँ पे क्या हुआ, इसे लोकतंत्र का सामना करना पड़ा। जो लोकतंत्र के जो समर्थक थे उन्होंने काफ़ी बड़ी संख्या में आंदोलन है वो किया। और उन्नीस सौ अठहत्तर में, सॉरी अट्ठासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी के अंतर्गत क्या हुआ, बेनजीर भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी बेनजीर भुट्टो ने के नेतृत्व में पहली बार लोकतांत्रिक जो सरकार है वो बनी। अब आपसे जो क्वेश्चन है वो यही पूछेगा कि पाकिस्तान के अंतर्गत पहली बार लोकतांत्रिक सरकार है वो कब बनी, उन्नीस सौ अट्ठासी में। उन्नीस सौ निन्यानवे में नवाज शरीफ को सत्ता बेदखल करके परवेज मुशर्रफ आए। उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या हुआ, जो नवाज शरीफ थे उनकी सत्ता को बेदखल कर, करते हुए परवेज मुशर्रफ हैं वो अब पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं या प्रधानमंत्री हैं वो बनकर सामने आए। इस प्रकार पाकिस्तान में कभी भी सेना, सेना को कभी लोकतंत्र, लोकतांत्रिक जो सरकार है वो आती रही। इस प्रकार से क्या हुआ, पाकिस्तान के अंदर कभी तो लोकतंत्र आ गया और कभी सेना का जो शासन है वो आ गया बेटा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं पाकिस्तान में लोकतंत्र के स्थायी न रहने, रह पाने के पीछे के जो कारण क्या हैं। यहाँ पे कारण है बेटा, ठीक है ना, वो कारण क्या है उन कारणों के बारे में डिस्कस है वो करते हैं बेटा। पहली चीज़ तो यहाँ पे क्या है, यहाँ सेना, धर्मगुरु और भूस्वामी अभिभाजनों का दबदबा है, अभिजनों का दबदबा है। तो यहाँ पे पाकिस्तान के अंतर्गत तीन चीज़ें हैं, एक तो सेना का दबदबा है, सेना है वो प्रमुख है, दूसरे हैं जो धर्मगुरु हैं वहाँ के और जिनके पास ज़मीन ज़्यादा है भूस्वामी, अभिजनों का दबदबा है वो काफ़ी मात्रा में है। इन्हीं के कारण क्या आया है, यहाँ पे जो लोकतंत्र है वो नहीं आ पा रहा। पाक की भारत के साथ तनातनी तनातनी रहती है इसके कारण भी, और यहाँ के जो राजनीतिक दल हैं वो सभी के सभी कैसे हैं, भ्रष्ट हैं।
कोई अंतर्राष्ट्रीय समर्थन भी नहीं मिल पाया और इसे कोई भी अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए कोई भी अंतर्राष्ट्रीय समर्थन है वो नहीं मिल पाया बेटा। तो ये भी एक कारण है उसका कि जिसके कारण यहाँ पे जो लोकतंत्र है वो वो स्थापित नहीं हो पाया। ठीक है, अब आगे बात करते हैं इसी में क्या है, भारत और पाकिस्तान के बा के बीच विवाद के मुख्य कारण। भारत और पाकिस्तान के बीच मुख्य विवाद के कारण क्या हैं, उन कारणों के बारे में डिस्कस है वो करते हैं अब। तो पहला जो कारण है वो आप अपनी देख सकते हैं कि सीमा विवाद, दोनों एक दूसरे की सीमा को लेकर जो विवाद है वो होते रहते हैं। और कश्मीर को लेकर भी जो विवाद है वो आपने आमतौर पे सुना होगा, ठीक है ना। सरकिरी रेखा विवाद, सरकिरी रेखा विवाद ये क्या है बेटा, ये एक ज्योग्राफी के अंतर्गत आती है और ये एक टाइप से लेक टाइप में है। सरकिर एक टाइप से ये क्या है, एक लेक टाइप में है। और ये हमारे <clears throat> मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा यहाँ पे, ये इस रीजन में है, ये वाला जो रीजन है इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे विवाद है वो देखने को मिलता है। और फिर अगली जो समस्या आती है वो आती है आतंकवाद की समस्या, ठीक है ना। आतंकवाद की जो समस्या है, इस समस्या के कारण भारत और पाकिस्तान में काफ़ी बार जो युद्ध है वो भी हो चुका है। <clears throat> कश्मीर में अलगाववाद को बढ़ावा, कि पाकिस्तान क्या है, कश्मीर में अलगाववाद को जो बढ़ावा है वो दे रहा है, ठीक है। अलगाववाद मतलब एक तरह से आतंकी जो संगठन है वो, और इसको एक अलग रहने की जो मांग है उसको बढ़ावा है वो दे रहा है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ होगा बेटा। अब आगे डिस्कस करते हैं भारत और पाकिस्तान संघर्ष। भारत और जो पाकिस्तान का जो संघर्ष है वो क्या हुआ, पहला जो युद्ध है वो हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस और अड़तालीस में। इसका जो मुद्दा था वो था कश्मीर का मुद्दा बेटा। किसका मुद्दा था? कश्मीर का मुद्दा था। दूसरा जो युद्ध हुआ वो हुआ 1965 में और पाकिस्तान ने पहली बार आक्रमण है वो किया था और इसमें भारत की जो जीत है वो हुई थी। तीसरा जो युद्ध हुआ वो हुआ 1971 में और ये हुआ बांग्लादेश के संकट को देखते हुए। और 1971 में ही क्या हुआ, बांग्लादेश एक नए राष्ट्र के रूप में उभर कर सामने है वो आया। चौथा जो युद्ध है वो हुआ 1999 में कारगिल, जिसे कारगिल संघर्ष के नाम से जाना जाता है। <clears throat> Bharat और पाकिस्तान के बीच में अभी तक कितने युद्ध हुए हैं? चार युद्ध हुए हैं, पर लगातार, और अभी भी जो कश्मीर का जो मुद्दा है वो अनसुलझा है, ठीक है ना। वो कश्मीर युद्ध हो चुके हैं चार, और छोटी मोटी जो लड़ाइयाँ हैं वो काफ़ी हो जाती हैं, ठीक है ना। वो भी क्या है, वो काफ़ी बार हो जाती हैं, काफ़ी लगातार पाकिस्तान की ओर से फायरिंग होती है, कभी कभी भारत की ओर से फायरिंग होती है। तो ये जो चीज़ें हैं वो चलती रहती हैं, पर आज तक कश्मीर का जो मुद्दा है वो अनसुलझा है, उसको कोई भी जो सोल्व है वो नहीं कर पाया है।
भारत पाकिस्तान के बीच तनातनी अभी भी बनी रही है, बनी रहती है कि क्या है कि जो तनातनी है वो अभी भी बनी रहती है और परमाणु परीक्षण ये भी एक कारण है इसका। उन्नीस सौ उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने अपना परमाणु परीक्षण है वो पोखर में किया, पोखरण में किया। इसके बाद पाकिस्तान ने भी अपना परमाणु परीक्षण चंघाई की पहाड़ियों में किया। ये पाकिस्तान के अंदर चंघाई चगाई जो पहाड़ी है उनके अंतर्गत है वो किया है बेटा। चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं, इसी में क्या दे रखा है। अगली हेडिंग है भारत और पाकिस्तान की सरकार एक दूसरे पर किस प्रकार मतलब हिंसा जो घटनाएँ हैं वो होती रहती हैं। देखिए यहाँ पे पूरी हेडिंग में आपको दिखाऊं, मतलब जो जो सरकारें हैं वो लगातार एक दूसरे पर जो आरोप हैं, प्रति आरोप और प्रत्यारोप हैं वो लगाती रहती हैं। तो उन चीज़ों के बारे में डिस्कस है वो करेंगे अब। तो चलिए देखते हैं बेटा क्या क्या जो चीज़ें हैं वो आती हैं। भारत हिंसा की राजनीति जारी रहना, भारत पाकिस्तान में कह रहा है कि जो हिंसा की जो राजनीति है वो जारी रहती है। कश्मीर में आतंकवाद जो फैला रहा है वो पाकिस्तान फैला रहा है। आतंकियों को धन, हथियार और परीक्षण दे रहा, ये कौन दे रहा है? ये पाकिस्तान दे रहा है। किसकी मदद से? खालिस्तान समर्थकों को मदद करना। जो पाकिस्तान है वो क्या कर रहा है? आतंकवादियों को पनाह है वो दे रहा है, हथियार दे रहा है, उनको ट्रेनिंग दे रहा है। खालिस्तानी जो समर्थक है ना, जो एक खालिस्तान की जो मांग करते हैं उनको। और यहाँ पे हिंसा हिंसा राजनीति है वो जारी है, मतलब लोगों के, के हितों की ओर कोई ध्यान न देना। और कश्मीर में आतंकी जो हमले हैं वो लगातार आतंकी हमले करवाना, ये कहा है भारत ने, भारतीय सरकार ने। अब पाकिस्तान क्या कह रहा है बेटा? पाकिस्तान कह रहा है कि भारत अपनी खुफिया एजेंसी द्वारा सिंध और बलूचिस्तान में समस्याओं समस्या को भड़काता है। कि यहाँ पे सिंध जो प्रांत है और बलूचिस्तान जो प्रांत है बेटा, ये दोनों एक अलग राष्ट्र की जो मांग है वो कर रहे हैं, एक अलग जो प्रांत की जो मांग है वो कर रहे हैं। और यहाँ पे पाकिस्तान वो ये कह रहा है कि भारत इनके जो समर्थक हैं, जो अलग राज्य की जो मांग कर रहे हैं, उनके समर्थकों को क्या कर रहा है, बढ़ावा दे रहा है, या मतलब उनको कुछ ना कुछ धन सप्लाई कर रहा है, या अपनी गुप्त एजेंसियों के द्वारा, खुफिया एजेंसियों के द्वारा। तो ये कुछ चीज़ें प्रत्यारोप हैं वो पाकिस्तान की जो सरकार है वो लगा रही है। 1960 के दशक में क्या हुआ? 1960 के दशक में या 1960 में सिंधु जल बंटवारे को लेकर हुई संधि, ठीक है ना, हुई संधि ने भी जिसे विश्व जिसे विश्व बैंक ने कराया था, ये संधि आज तक कायम नहीं हो पाई है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है कि 1960 में जो सिंधु नदी है, जो इंडस रिवर है, उसके जल को लेकर एक संधि हुई थी जो जिस जो विश्व जो बैंक है उसने करवाया था। तो आज तक भी वो जो समस्याएँ हैं वो अभी तक सुलझी नहीं है, लगातार जो विवाद है वो होता रहता है। भारत मतलब पाकिस्तान ये कह रहा है कि भारत विश्व जो बैंक है उसकी जो संधि है उसको मान नहीं रहा है। ताशकंद जो समझौता हुआ, ये ताशकंद समझौता हुआ था 1961 में, तो वो कह रहा है कि हमारे पर नाजायज़ जो चीज़ें हैं वो थोपी गई और उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ तो हुआ शिमला समझौता। तो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने, पाकिस्तान वाली जो सरकार है वो कह रही है कि इन्होंने हम पर ज़ोर ज़बरदस्ती करके मनमाने जो चीज़ें हैं वो लागू हैं वो कर दी हैं बेटा। ये बताया गया है यहाँ पे। दोनों जो सरकारें हैं वो आपस में आरोप और जो प्रत्यारोप हैं वो लगा रही हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही बेटा। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे किसके बारे में, नेपाल के बारे में और जो कंट्री हैं उनके बारे में डिस्कस है वो किया जाएगा। तो चलिए, आज का आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब है वो ज़रूर कर लीजिए ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी में, और आपको ऐसा ही मज़ा है वो आता रहेगा। Thank you and thank you very much.